नमस्कार, flowers and kitchen garden channel पर मैं Kavita आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या गार्डनिंग बहुत एक्सपेंसिव होती है या गार्डनिंग किस तरीके से करनी चाहिए। एक्सपेंसिव होती है तो हम इसे किस तरह अफोर्ड कर सकते हैं वगैरह वगैरह, जो भी इससे रिलेटेड, गार्डनिंग से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन मेरे दिमाग में आए हैं मैं उनके आपको आंसर देने की कोशिश करूँगी। और I hope इससे आपको गार्डनिंग में थोड़ी मदद मिलेगी अगर आप गार्डनिंग करना शुरू करने वाले हैं या गार्डनिंग कर रहे हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिए। क्यों? क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और इससे हमको सपोर्ट भी मिलेगा। हमें पता चलेगा कि हाँ, आप हमारी वीडियोस को पसंद करते हैं तो हम आगे और भी अच्छी अच्छी आपके लिए, मैं आपके लिए वीडियो बना पाऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि गार्डनिंग एक्सपेंसिव होती है क्या। तो ये उस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आप गार्डनिंग किस पर्पस से कर रहे हैं। यानी कि आप अगर आपका कोई गार्डनिंग चैनल है तो आप अपने प्लांट्स का रेंज कलेक्ट करते हैं, आप उस प्लांट के बारे में जानकारी इकट्ठी करना चाहते हैं, आप नर्सरी में जाकर भी उस प्लांट के बारे में जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं। लेकिन जैसे मेरे जैसी कोई हाउसवाइफ है या जो रोज़ डेली बाहर नहीं जा सकते तो उनके लिए ये ज़रूरी हो जाता है, या तो उनको बुक्स में पढ़ना पड़ता है। अगर बुक्स में भी पढ़ते हैं तो भी आपको प्लांट को शो करके, आपको, आप कोई भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं किसी प्लांट के ऊपर तो वो आपको दिखाना पड़ता है कि हम हमारे प्लांट के साथ इस तरीके से एक्सपेरिमेंट करते हैं, हम हमारे प्लांट पर ये फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं, हम हमारे प्लांट को धूप में रखते हैं, हम हमारे प्लांट को छाँव में रखते हैं। ये सारी चीज़ें बतानी होती है। तो अगर आप एक चैनल एफर्ट कर रहे हैं, एक चैनल चला रहे हैं, तो आपको ये सारी चीज़ें बताना ज़रूरी हो जाता है। दूसरी बात कि अगर आप के पास कोई कमेंट आता है कि हमें इस चीज़ से रिलेटेड ये जानकारी चाहिए तो आपको वो भी देनी होती है। और उसके लिए या तो आप नर्सरी जाकर उस प्लांट के बारे में जानकारी कलेक्ट करें, नर्सरी में तो करना ही है क्योंकि प्रैक्टिकल करना और एक बुक में देख के पढ़ने में बहुत अंतर होता है। आपके यहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा है या जिसने कमेंट किया उसके यहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा है, उस पर भी बहुत डिपेंड करता है एक प्लांट का नेचर। तो अगर वो कमेंट आया है तो वो कहाँ से आया है ये भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि उसके यहाँ के वेदर में और आपके यहाँ के वेदर में बहुत डिफरेंस होता है। तो ये तो वो बात नहीं हुई कि एक्सपेंसिव, ये तो अलग बात हो गई कि <laughs> किस तरीके से क्या करना, ये अलग बात है। तो एक्सपेंसिव होती है क्योंकि हमें प्लांट धीरे धीरे कलेक्ट करना होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप एक साथ सौ डेढ़ सौ प्लांट खरीद लें या आप दो सौ ढाई सौ प्लांट खरीद लें, ऐसा नहीं है। मैंने भी जब गार्डनिंग शुरू करी थी दो साल पहले तो मैंने छोटे छोटे से प्लांट्स से शुरू करी थी। मैंने सब्जियों से शुरू करी थी। एक्चुअली मुझे सब्जियों का बहुत शौक था तो मैंने बीज लगाना शुरू किए। जब वो बड़े होने लगे तो उनके लिए थोड़े बड़े कंटेनर लाने लगी। उसके बाद जब मुझे फूल अच्छे लगने लगे तो पॉलिनेशन के लिए मैं नर्सरी गई, वहाँ से कुछ फ्लावर्स लेके आई। गुलाब का शौक था, गुलाब लेके आई। तो जब नर्सरी जाते हैं और नर, नर्सरी जाने का गार्डनर्स अगर नर्सरी गए हैं तो मतलब समझ जाइए नर्सरी का चस्का तो ऐसा होता है कि मतलब आप एक डेढ़ महीना निकलता नहीं है कि बस हमको नर्सरी जाना है, देखना है और कौन से फ्लावरिंग प्लांट आए हैं। तो वहाँ से हम कुछ ना कुछ लाते ही रहते हैं, लाते ही रहते हैं, लाते ही रहते हैं। तो इसी तरीके से मैंने भी लाते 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 मुझे कोई नया प्लांट दिखता है तो मैं उसको ज़रूर लेकर के आती हूँ। और इस चीज़ में मेरे घर वालों ने भी पूरा सपोर्ट किया है, मेरे हस्बैंड ने, सबने पूरा सपोर्ट किया है। कभी किसी ने मुझे किसी भी चीज़ के लिए मना नहीं किया कि तुमने गार्डनिंग में इतना खर्चा कर दिया है तो तुम बस अब बस करो, ऐसा कभी किसी ने नहीं बोला। तो एक्सपेंसिव तो होती है, लेकिन वो तब एक्सपेंसिव होती है जब आप इकट्ठे प्लांट्स खरीदते हैं, तब आपको थोड़ा ज़्यादा हैवी लगता है। आप दो प्लांट ले आइए, फिर उसके बाद आप पाँच प्लांट ले आइए, उसके बाद फिर आप दो प्लांट ले आइए, ऐसे एक एक करके लाते रहेंगे तो उसमें आपको कोई महँगा नहीं लगेगा। आप शुरुआत कीजिए। मैंने तो प्लास्टिक के कट्टों में भी पौधों को लगाया है, सब्जियों को लगाया है, लेकिन फूलों वाले पौधों के लिए तो अब मैंने बिल्कुल पॉट अरेंज करना शुरू कर दिया, क्योंकि फूल जितने खूबसूरत होते हैं तो उनको प्लांट भी उतना खूबसूरत देना होता है। लेकिन ये सब मैंने दो साल की मेहनत से कलेक्ट किया है। उसके बाद भी मुझे अपने गार्डन में कमी ही लगती है। तो I hope आपको इस सवाल का जवाब तो मिल गया होगा कि गार्डनिंग एक्सपेंसिव होती है, तो जी मैं तो बिल्कुल हाँ कहूँगी, लेकिन इतनी भी एक्सपेंसिव नहीं होती कि आप एफर्ट नहीं कर सकते। आप दो प्लांट से शुरू कीजिए, उन्हीं को मेंटेन करके रखिए, जब वो आपसे संभलने लग जाए तो आप और प्लांट्स लेकर के आइए। इसी तरीके से गार्डनिंग करते रहिए। यही सब्जियों पे भी अप्लाई होता है, मैंने तो सब्जियों से ही स्टार्ट किया था। तो एक्सपेंसिव तो होती है, ये बात तो है, क्योंकि अगर अब आप प्लांट के वो लाएँगे तो आपको स्टैंड भी लाने पड़ेंगे अगर प्लांट्स लाएँगे तो, क्योंकि मेरे पास अभी स्टैंड नहीं है तो मैं स्टैंड भी एफर्ट करने की कोशिश करूँगी। तो एक्सपेंसिव तो होती है। तो I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन ऑल पे प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।